हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। चलते हैं chawaldaal भिगो करके रखे थे, उसका हम नया नाश्ता बनाते हैं, यूनिक और टेस्टी। पहली बार बन रहा है इसलिए। अब chawaldaal हम भिगो करके रखे थे, इसे हम धुल करके साफ़ कर लिए हैं। ये देखिए अच्छे से फूल चुका है ये ये। अब इसे हम ग्राइंडर जार में डाल करके पीस लेंगे। इसी में हम कुछ मसाले भी इसी के साथ में डाल देंगे ताकि हमें बाद में ना डालना पड़े। ये देखिए इसमें हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा, लहसुन, हरी मिर्ची डाल करके इसे हम आधा चम्मच पानी डाल देंगे ताकि पीसने में आसानी हो। ये देखिए फ्रेंड, ये हमारा पीस चुका है। इसे अलग कर लेते हैं और थोड़ा बचा है उसे भी पीस कर इसी में डाल देंगे। ये देखिए इसी में हम आधा पिंच हींग डाल रहे हैं, दो चम्मच नमक डाल देंगे इसी में। नमक आप फ्रेंड अपने स्वाद के अनुसार रख सकते हैं, कम ज़्यादा। और आधा चम्मच इसी में जीरा डाल देंगे, एक आलू कद्दूकस करके इसी में डाल देते हैं। अब इसके बाद में हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे धनिया की पत्ती डाल करके। और इसी में हम आधा चम्मच अजवाइन डाल देंगे ताकि इसका स्वाद और भी अच्छा हो जाए और इसमें अच्छी सी खुशबू आना, आनी शुरू हो जाए। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। इस पर एक चम्मच हम डाल दिए थे घी और घी हमारी गर्म हो चुकी है। इसे अच्छे से इस पर लगा देते हैं फ्राई पैन में। इसके बाद अपना हम बैटर डाल देते हैं। इसे अच्छे से फैला लेते हैं। बच्चे जिद कर रहे थे इसलिए इसे अलग से बनाना पड़ा। अब चलते हैं अपने नाश्ते की तरफ। आप देखिए पहले से दो चम्मच, एक एक चम्मच करके चार जगह डाल दिए थे। अब उसी पर हम अपना जो कटा हुआ प्याज, टमाटर, हरी धनिया सब डाल करके इसे छोड़ देंगे। अब देखिए कितना सुंदर इसका कलर आया है और कितना अच्छा दिख रहा है। इसे हम अभी एक मिनट के बाद में इसे हम एक एक करके पलट देंगे। ये देखिए फ्रेंड, अब हमारा सारा नाश्ता जो है वो पलट चुका है। इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, दो से तीन मिनट ही लगता है। इसके बाद में ये तैयार हो जाता है। ये देखिए पलटने के बाद भी कितना सुंदर लग रहा है। और इसे अलट पलट कर एक से दो बार सेक लेंगे। इसके बाद निकाल करके अलग रख देते हैं।
ये देखिए फ्रेंड, आपको दिखाते हैं प्लेट में भी कैसा दिख रहा है। ये देखिए दोनों तरफ से कितना क्रिस्पी बना है और कितना प्यारा लग रहा है। मिलते हैं नेक्स्ट।